You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Oh.
तो हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? मुझे उम्मीद है कि आप लोग बहुत ही अच्छे होंगे। hayate the combat butler के episode नंबर थ्री में आपका स्वागत है। episode में आगे जाने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें एंड मुझे सपोर्ट करें। और अगर आपको ये episode पसंद आता है तो आप इसके नीचे comment कर सकते हैं। अगर आप comment करते हैं दस तो मैं इसका नेक्स्ट episode लेकर आ जाऊँगा और अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर भी कर सकते हैं। चलिए अब ज़्यादा देर ना करते हुए इस episode को मैं स्टार्ट करता हूँ। episode के स्टार्टिंग में हमें दिखाया जाता है कि यहाँ पर जो हमारी होती है मारिया, वो कहती है कि तुम्हें जो है ये लोन चुकाने में कम से कम फोर्टी इयर्स का समय लग सकता है, जो तुमने ये लोन लिया है इतना बड़ा। तो यहाँ पर वो कहता है कि हाँ, आप बिल्कुल सही कह रही हैं। hayate कहता है कि हाँ, ये तो बहुत ही बड़ा लोन है, इसे वैसे कोई भी ऐसे ही बिना रीजन के कोई मुझे ऐसा लोन देता नहीं और मैं कभी उसे चुका नहीं पाता और मैं जो हूँ वहीं फंस जाता, बट यहाँ पर मुझे ये लोन मिल चुका है मी लेडी की वजह से। वो जो है मेरे से इंटरेस्ट भी नहीं ले रही हैं और मैं जो हूँ ये पैसा काम करके सब वापस कर दूंगा। फिर नागी जो होती है वो इसे बताती है hayate को कि हमारे पास जो है वो तीन महल है, ये जो है एक पहला महल है जिसमें बहुत छोटा है ये, और यहाँ पर सिर्फ तीन लोग ही रहते हैं। ये दोनों जो है गेम खेलते हुए ये बातें कर रहे होते हैं। यहाँ पर hayate कहता है कि मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता हूँ जब लोग कम होते हैं तो। फिर यहाँ नागी कहती है कि हाँ, बट तुम जो हो इस छत के नीचे रह रहे हो। फिर यहाँ पर hayate कहता है कि हाँ, मैं इस छत के नीचे रह तो रहा हूँ और साथ में मेरे पास एक ब्यूटीफुल लेडी है। तो यहाँ पर नागी कहती है कि तुम्हें ऐसी बातें नहीं करनी चाहिए। नागी कहती है कि अगर तुम जो हो यहाँ पर रहते हो सेम रूफ के नीचे, इसका मतलब ये थोड़ी है कि तुम मेरे साथ मेरे बेडरूम में आकर सोओगे, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। तो वो कहता है कि इसके बाद भी मैं बहुत ज़्यादा नर्वस हो जाता हूँ क्योंकि मारिया जो है बहुत ही ब्यूटीफुल है। ऐसी बात सुनकर नागी जो होती है वो थोड़ा गुस्सा हो जाती है। वो कहती है तुम्हारे कहने का क्या मतलब है, क्या तुम जो हो मारिया को पसंद करते हो या फिर ऐसे ही बोल रहे हो? अगर तुमने उसे टच किया तो मैं तुम्हें जो हूँ मार दूंगी और सजा के तौर पे मैं जो हूँ अड़तालीस मर्डर वाले जेल के अंदर तुम्हें डाल दूंगी और तुम्हें जो है वहां से निकालूंगी भी नहीं। ऐसा बोल के वो जो है यहाँ से चली जाती है। तो ये सोचता है कि थोड़ा बहुत ये नाराज हो गई, बट मेरी जो लाइफ है यहीं से स्टार्ट हो रही है। फिर हम नेक्स्ट सीन में देखते हैं कि जो hayate होता है वो वहाँ किचन में चला जाता है और मारिया से कहता है कि मैं जो हूँ अपने जॉब के बारे में ज़्यादा कुछ नहीं जानता, तो क्या तुम मुझे बता सकती हो? तो यहाँ पर वो कहती है कि तुम जो हो एक नागी के पेट हो तो वो बहुत कंफ्यूज हो जाता है। वो कहती है कि मैं बस मजाक कर रही थी। फिर यहाँ जो मारिया है वो कहती है कि तुम जाके नागी के रूम में वो अभी सो रही है, उसे उठा दो, उसका ब्रेकफास्ट करने का टाइम हो गया। फिर वो जो है उसे उठाने जा रहा होता है और हाथ में उसके मैप होता है। तो यहाँ पे बहुत सारे अलग अलग कमरे हैं जहाँ पे वो गेम खेल सकते हैं, सो सकते हैं, नहा सकते हैं, अलग अलग कमरे होते हैं। थोड़ी देर बाद hayate जो होता है वो रूम में पहुंच जाता है नागी का और वो बोलता है गुड मॉर्निंग नागी। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर नागी जो होती है वो सो रही होती है एक टाइगर के साथ। उसे देखकर यहाँ पर वो बहुत ज़्यादा घबरा जाता है और मन ही मन में कहता है कि मुझे थोड़ा शांत रहना चाहिए। थोड़ी देर बाद यहाँ पर जो हमारी मी लेडी होती है वो उठ जाती है। वो कहती है कि तुम मुझे उठाने के लिए आए हो, thank you, मैं उठ गई हूँ। फिर यहाँ पर hayate कहता है कि आप प्लीज़ अपने पीछे देखिए, पीछे क्या है आपके। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर नागी के बेड के नीचे से एक बंदा निकलता है जिसका नाम कैलस होता है। वो कहता है कि मैं जो हूँ यहाँ पर एक सीनियर बटलर हूँ। तो यहाँ पर hayate जो कहता है कि आप मेरे से बड़े हैं। फिर यहाँ hayate जो होता है वो कहता है कि मुझे समझ में नहीं आ रहा कि इतना डेंजर जो टाइगर है इनके रूम में क्या कर रहा है। तो यहाँ पर जो कैलस होता है वो कहता है क्या बात कर रहे हो, ये तो एक कैट ही है। तो वो कहता है कि अब ये मत बोलना कि तुम्हें दिख नहीं रहा, ये एक टाइगर है। hayate कहता है कि टाइगर है ये, इसको जू में डाल के रख दो। फिर यहाँ पर जो कैलस होता है वो कहता है कि नहीं ये कैट है, क्योंकि मी लेडी जो है इसे कैट कहती हैं तो मैं भी इसे कैट ही कहता हूँ। ये सिर्फ मारिया और मी लेडी को ही पसंद करती है और कोई भी इसे परेशान करता है तो वो जो है उसके ऊपर हमला कर देती है। तो यहाँ पर hayate कहता है तुमने कहा कि ये सिर्फ मारिया और मी लेडी को लाइक करती है। तभी वो जो है उसके पीछे जंप करने वाला होता है टाइगर और वो जो है एक पंच मार देता है कैलस को। कैलस को पंच मारने के बाद अब बारी होती है hayate की। hayate की तरफ जो है वो टाइगर बढ़ता है। तभी नेगी कहती है कि तामा बहुत हो गया, इस टाइगर का नाम उसने तामा रखा होता है। तो यहाँ पर तामा जो होता है वो रुक जाता है। hayate जो होता है वो कहता है कि thank you मी लेडी, आपने मुझे बचा लिया है। तो यहाँ पे जो मी लेडी होती है वो कहती है अगर तुम्हें तामा खेलना है तो तुम बाहर जाके खेलो। तो वो जो है सीधा उसको बाहर ले जाती है। फिर हम देखते हैं कि हवा के अंदर ही जो hayate होता है वो उसे एक पटकी मार देता है, जिससे कि वो जो टाइगर तामा है वो जाके नीचे गिर जाता है। अब यहाँ पर ये जो हमारा होता है hayate वो परेशान हो जाता है। वो कहता है कि मुझे जो है पहली बार किसी बीच से लड़ना पड़ेगा। फिर यहाँ पे जो मी लेडी होती है वो कहती है कि यही तो है मेरा hayate, ये किसी को भी हरा सकता है। वो बहुत ज़्यादा खुश होती है। वो कहती है कि तुम खेल सकती हो तामा इसके साथ। फिर यहाँ पर कैलस आ जाता है। वो कहता है किसी भी बटलर को इससे हार गया तो ये बटलर नहीं बन सकता है। यहाँ पर मी लेडी कहती है कि ठीक है तो ये प्रूव करेगा।
फिर हम देखते हैं कि hayate सोचता है कि अगर मैं इस टाइगर को हरा नहीं पाया तो मैं फिर से बेरोजगार हो जाऊंगा। फिर हम देखते हैं कि वो दोनों फाइट करना स्टार्ट कर देते हैं। कैलस कहता है कि मी लेडी ये जहाँ फाइट कर रहा है वो आपको प्लेस पता है कौन सा है? तो यहाँ पर मी लेडी घबरा जाती हैं। फिर हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद यहाँ मारिया आ रही होती है अपने फूलों को देखने के लिए, पर वो देखती है कि ये दोनों जो है यहीं पे लड़ रहे होते हैं। तो वो कहती है तुम दोनों क्या कर रहे हो? मैंने तुम लोगों को कितनी बार कहा है कि तुम लोग यहाँ पर मत खेला करो, यहाँ पे मैं अपने फ्लावर्स जो है उसे उगाती हूँ, फिर भी तुम लोग यहाँ पर हमेशा आके खेलने लग जाते हो, अब मैं तुम्हें छोड़ूंगी नहीं। यहाँ पर वो कहती है मारिया hayate को कि मुझे पता है hayate तुम्हें कहा होगा उन लोगों ने कि अगर तुम इससे जीते नहीं तमा से तो तुम्हें यहाँ से निकाल दिया जाएगा। उन लोगों को तो मैं बाद में देखती हूँ, जब वो ब्रेकफास्ट करने आएंगे तब मैं बताती हूँ। तो यहाँ पर वो कहती है हमारी नागी कि यस सर। अब मारिया जो होती है बहुत ही पकाऊ लेक्चर जो होती है hayate को दे देती है और माफ़ी भी मांगती है लेक्चर देने के लिए। तो यहाँ पे जो hayate है वो पूछता है कि ये टाइगर कहाँ से आ गया? तो यहाँ पे मारिया बताती है कि जब वो छोटी थी नागी तो वो घूमने के लिए गई थी, तब ये जो है कैट बहुत छोटा लग रहा था तो वो टाइगर को कैट ही कह रही थी, फिर वो उसे यहाँ पर लेके आ गई। अब इस टाइगर को यहाँ पर रहना बहुत पसंद है क्योंकि इसे खाना आराम से मिल जाता है, तो ये जो है जू में जाना पसंद नहीं करता है, इसीलिए हम लोग जो है इसे यहीं पे रह रखते हैं और ये जो है हमेशा नागी की हिफाजत करता है। तो वो सोचता है अपने मन के अंदर कि ये तो मेरे जैसा ही है। तभी जो टाइगर है वो कहता है कि अबे तुमने अपना चेहरा देखा है कि तुम कैसे हो, मैं तुम्हारे जैसा बिल्कुल भी नहीं हूँ और किसी को बताना मत कि मैं बोल सकता हूँ। तो यहाँ पर hayate कहता है कि ठीक है। फिर हम देखते हैं कि हमें पता चलता है कि ये जो टाइगर है ये कैसे बोलना सीख जाता है। जब ये छोटा होता है तो नागी के साथ रहते रहते ही ये इंसानों के साथ बोलना सीख जाता है। फिर हम देखते हैं नेक्स्ट सीन के अंदर यहाँ पे जो कैलस होता है वो आर्गूमेंट कर रहा होता है कि मैं तुमने कहा था कि हिमागामी को मैं रिप्लेसमेंट करूंगा और आप जो है ये अजीब से दिखने वाले लड़के को यहाँ पर लेके आ गई हैं। तो वो कहती है कि तुम्हें जो है लगता है शक है इसके स्ट्रेंथ के ऊपर। फिर यहाँ पे जो मारिया है वो ही बोलती है कि इसकी स्ट्रेंथ जो है वो बहुत ज़्यादा अच्छी है। वो लोग दोनों जो है यहाँ hayate की बात कर रहे होते हैं। तो यहाँ पे नागी कहती है कि अगर तुम्हें चेक करना है कि इसकी पावर कितनी है तो तुम चेक कर सकते हो। मारिया भी कहती है कि हाँ हाँ हम एक टेस्ट रख सकते हैं। अब यहाँ कैलस भी बहुत खुश हो जाता है क्योंकि उसे लगता है कि वो जो है उस टेस्ट को पार नहीं कर पाएगा, बट नागी उसे देख कर कहती है कि तुम मैनेज कर लोगे ना। तो यहाँ पे वो कहता है ठीक है। फिर यहाँ पे वो पूछने आ जाता है मारिया से। फिर मारिया कहती है कि जब से वो जो हिमागामी यहाँ से चला गया है तब से उसने स्माइल नहीं किया, बट वो जो है वो तुम्हें देखकर बहुत ज़्यादा एनर्जेटिक हो जाती है क्योंकि उसे भरोसा है कि तुम जो है उसे बचा लोगे। फिर hayate जो होता है सोचता हुआ जा रहा होता है, वो कहता है कि अच्छा तो मेरे दिल में तो सिर्फ पैसे के लिए जगह थी, कोई भरोसे के लिए नहीं, बट अब जो है भरोसे के लिए भी जगह हो गई है। तो वो जो है यहाँ नागी को देख कर कहता है कि मैं इसके भरोसे पर कायम रहूँगा।
अब ये लोग यहाँ टेस्ट देने जा रहे होते हैं। फिर तभी देखते हैं कि कैलस जो है वो आ जाता है, कहता है इसी रूम के अंदर तुम्हारा एग्ज़ाम होगा। जब वो अंदर आते हैं तो वहाँ वो इंट्रोड्यूस करता है कि एक जो है रोबोट एट नाम का जो है यहाँ पर रोबोट होता है जो उससे फाइट करने वाला होता है। कैलस बताता है कि ये जो है एक बहुत अच्छा बटलर बन सकता है, तो तुम्हें इससे अच्छा बनने के लिए इसे हराना पड़ेगा। नागी कहती है ये तो बहुत ही अगली है, ये बहुत बेकार लग रहा है मेरे को। तो यहाँ पर कैलस कहता है कि बहुत अच्छी टेक्नोलॉजी से बना है, बट वो मानती नहीं है। तो यहाँ जो रोबोट है उसी के ऊपर हमला करने लग जाता है नागी के। अब जो नागी होती है यहाँ बहुत ज़्यादा डर जाती है। तभी हम देखते हैं कि यहाँ पर आ जाता है hayate और उसे उठा कर ले जाता है साइड में। वो कहता है कि तुम्हें जो है मुझे स्टॉप करना पड़ेगा, तब तुम मुझसे बचा सकते हो। तो यहाँ पर वो पूछता है कि कैलस को कि कैसे स्टॉप करते हैं, तो वो बोलता है कि इसे स्टॉप नहीं कर सकते हैं, अगर तुम इसे पिछला वाला ढक्कन खोल के वन वन नाइन टू दबाओ तो बंद हो जाएगा, इसके अलावा और कोई तरीका नहीं है बंद करने का। यहाँ पर hayate सोचता है कि मैं ही जो हूँ एक अच्छा बैटलर बनूंगा, तो मैं जो हूँ किसी भी हालत में इसे ख़त्म करूँगा। पर हम देखते हैं रोबोट जो होता है बहुत सारी मिसाइल होती है उसके पास, तो सारी मिसाइल को वो छोड़ देता है एक साथ hayate के ऊपर। hayate जो होता है यहाँ बच जाता है मिसाइलों से, क्योंकि उसकी स्पीड जो होती है बहुत ज़्यादा होती है। रोबोट कहता है कि तुम मुझसे भाग नहीं सकते हो ऐसे। फिर वो एक पंच मारता है तो वो वहाँ से हट जाता है, तो वो पंच सीधा जाके नल के ऊपर लगता है जिससे बहुत ज़्यादा पानी निकलती है। तो मारिया कहती है कि रोबोट तो वीक हो जाते हैं पानी के साथ, तो वो कहता है नहीं, जापान में वाटर प्रूफिंग बहुत ही बेस्ट होती है, तो मैं तो इतनी जल्दी वीक नहीं होने वाला हूँ। फिर हम देखते हैं कि यहाँ पर hayate जो होता है बहुत सारे सिल्वर स्पून को लेकर उसके ऊपर मार देता है पैरों के ऊपर। अब वो जो है वहीं रुक जाता है। फिर उसके हाथों पे भी मार देता है जिससे कि इलेक्ट्रिसिटी जो होती है उसके आर पार हो सकती है, इसीलिए फिर वो जो है इलेक्ट्रिसिटी को लेके आता है और उसके ऊपर लगा देता है, जिससे कि hayate और वो जो रोबोट होता है वो दोनों ही बहुत ज़्यादा ही उनको तकलीफ होती है, तो दोनों ही बेहोश हो जाते हैं और रोबोट तो यहाँ पूरी तरह ख़त्म हो जाता है। तो यहाँ पर अब कहता है कैलस कि ठीक है तो आप इसको हायर कर सकती हैं। फिर हम देखते हैं कि थोड़ी देर बाद जो होता है यहाँ पर hayate उठता है, वो कहता है कि मी लेडी जो टेस्ट था क्या हुआ उसका। तो वहाँ पे मी लेडी बताती है कि और क्या होना था, तुम जो हो उस टेस्ट में बहुत ही अच्छी तरह से पास हो गए हो और अब तुम्हें बटलर की पोजीशन से कोई रिप्लेस नहीं कर सकता है, क्योंकि तुम जो हो बहुत ही अच्छे हो और तुमने जो है मुझे प्रोटेक्ट किया था, उससे मैं बहुत ज़्यादा खुश होती हूँ। तो यहीं पे हमारा episode ख़त्म हो जाता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट episode में, तब तक के लिए ओवर एंड आउट।